सर आज तो मुहावरों का इस्तेमाल भी है। आपने कहीं नहीं जाना और बिल्कुल कोई ऐसी ऐसी बात नहीं करनी और चूचा भी ना कीजिएगा प्लीज़।
नहीं जी, ज़ाहिर है बुरा वक्त आया हो तो, तो बंदे को बर्दाश्त तो करना ही पड़ता है। और ये जो चूचा कह रही है, चू नहीं चलो मैं करूंगा, चाम मुझसे हो जाती है।
<laughs> ना चूं करनी है ना चां करनी है। वैसे ये चूं चां के बगैर दो मिनट से ज्यादा बैठ ही नहीं सकता। <laughs> नहीं, आज तुम बैठ जाओगे। बहुत दिलचस्प मेरे पास ज़रबुल मिसाल और मुहावरे हैं।
अच्छा जी,
हाँ,
हम्म
सुनाओ।
तुमने बहुत दफा सुने हैं, बहुत दफा ये मुहावरा, ये ज़रबुल मिसल सुनी है, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक। ठीक है, इसका मतलब आता है, जल्दी
हम्म
हाँ, इस, इसका मतलब है कि जब अजान होती है तो मुल्ला दौड़ के मस्जिद तक जाता है,
जल्दी बताओ। वाह, सदके तुम पे सदके।
नहीं तो और क्या है मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, बताओ जी मुझे।
मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक उस वक्त कहते हैं जब किसी शख्स को ये हो कि इसकी इस्तिताअत इतनी है, इसका मिजाज इस तरह का है कि इसने फ़लाँ मखसूस काम ही करना है और इसकी मैक्सिमम जो पहुंच है वो यहाँ तक की है, बस उस वक्त कहा जाता है, मुहावरा बोला जाता है कि मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक।
अब हम्म
और ये तुम्हें इसकी जो वजह तस्मीया है वो बहुत दिलचस्प है। एक मौलवी साहब थे किसी जगह पे, वो अपनी बीवी को हमेशा ये धमकी देते रहते थे कि अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं परदेश चला जाऊंगा। तो एक दिन बीवी ने तंग आके कहा कि तुमने जहां दफा होना दफा हो जाओ, मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी।
हाँ हाँ, बीवियां कह देती हैं अक्सर।
हाँ, अक्सर।
तुम मेरी तरफ देख के क्यों कह रहे हो
अच्छा सुनो ना यार, तो बीवी ने एक रोज तंग आके कहा कि तुमने जहां दफा होना है हो जाओ, जहां जाना है जाओ। और वो मौलवी साहब गुस्से में चले जाते हैं।
हाँ
परदेश?
हाँ, परदेस वो कहाँ जाते हैं कि वो घर से निकल के जो करीबी मस्जिद है वहां जाके बैठ जाते हैं। तो बीवी पीछे पीछे जाती है, वो उनको पता होता है बीवी को कि इसकी इसका जो परदेस है कहाँ पे, तो वो मस्जिद में बेचारा जाके अकेला बैठा होता है और बीवी वहां जाके कहती है कि मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक।
ये ज़रबुल मिसल तुम पुरानी सुना रहे हो, अब इसको जदीद शक्ल जो दी गई है पाकिस्तान में
हाँ हाँ हम्म,
हाँ
वो ये है कि सियासतदान की दौड़ अमेरिका तक।
तो ये तो अंडरस्टूड बात है।
ओह
वाह रे वाह, इस वक्त तो मुल्ला की बीवी लगे हो मुझे।
<laughs> शर्म करो। अच्छा, हमारी अगली ज़रबुल मिसल ये है, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगुआ तेली।
my God हम्म
कहाँ राजा?
भोज कहाँ गंगुआ तेली।
अच्छा अच्छा, यानी राजा जो होता है वो बोझ बन जाता है अवाम पे, और फिर अवाम जो होती है वो तेली बन जाती है, यानी तिलकती फिरती है।
<laughs> यार खुदा के लिए बोझ नहीं भोज है। और ये राजा भोज जो था गुजरात का राजा था और इसको अपने जो फन मौसीकी, इल्म मौसीकी पे बड़ा नाज था।
हाँ
ये गुजरात में चौधरी शुजात साहब के होते हुए कौन सा राजा था?
तो अब वो गुजरात नहीं, रियासत गुजरात।
अच्छा अच्छा, इंडिया वाला।
जी।
मैंने सोचा कि चौधरी शुजात साहब के होते हुए वहां कौन सा राजा आ गया।
<laughs> यार सुनो मेरी बात, ये जो राजा भोज था इसको अपने फन्ने मौसीकी पर बहुत नाज था और इसी की रियासत में एक गंगवा तेली, एक बिल्कुल गरीब आदमी था, उसका जो बेटा था वो भी इस फन में बहुत माहिर था।
हाँ हम्म अच्छा।
और उसने एक दफ़ा बादशाह को यानी राजा को चैलेंज कर दिया और वो महल में जाकर उसने जो दीपक राग था वो अलापा और कहा यह जाता है कि उसके जो महल के सारे चिराग थे वो रोशन कर दिए।
हम्म।
उस वक्त ये आवाज़ किसी ने लगाई थी कि कहाँ राजा भोज कहाँ गंगवा तेली।
अच्छा, कोई ऐसा राग भी होता है जिसके अलापने से लोड शेडिंग खत्म हो जाती है?
<laughs> तुमने क्या करना है?
मैंने गुजर खान के राजा भोज को सिखाना।
अच्छा ये सुनो यार, ये मुहावरा उस वक्त बोला जाता है, ज़रबुल मिसल उस वक्त बोली जाती है जब ये कहना मकसूद हो कि बहुत जो जब कोई कम ज़ात शख्स या बहुत मामूली नौइयत का जो शख्स है वो किसी आला मर्तबे की शख्सियत के साथ जो है हम पल्ला होने की कोशिश करे या उसको चैलेंज कर दे, उस वक्त कहा जाता है कि कहाँ राजा भोज कहाँ गंगवा तेली।
हम्म। हम्म।
<laughs> अच्छा एक बहुत आम सा मुहावरा है, उसका मतलब बता दो, लेना एक ना देने दो।
लेना एक ना देने दो, लेना एक ना देने दो, इसका हिसाब ही गलत है।
देने दो, बहुत कॉमन है।
लेना एक ना देने दो,
हम्म बताओ ना
जब लेना एक है तो दो कहाँ से देने हैं? ये तो मैथ का सवाल है, ये मुहावरा थोड़ा है।
<laughs> यार, ये बहुत मशहूर ज़रबुल मिसल है, लेना एक ना देने दो। ये उस वक्त कहा जाता है जब कोई बिल्कुल गैर मनफत काम किया जाए ना, उस वक्त कई मौक़ों पे बोला जाता है, लेकिन ज़्यादातर उस वक्त इस्तेमाल होता है जब कोई बिल्कुल बेकार किस्म का काम है जो किसी उसका मंतकी अंजाम तक पहुंचता हुआ नज़र ना आए।
यानी उससे कोई तलक भी नहीं है, रहमे जाके उधर फजूल ही खड़ा है।
हाँ
ये लेना एक ना देने दो, दसो ये यहाँ ऐसे ही खड़ा है, लेना एक ना देने दो, ये होता है ना।
हाँ
हाँ ये होता है। तो इसका क्या मतलब होता है?
छोड़ो यार, तुम्हें नहीं समझ आना।
चलो समझ को छोड़ो, मुझे ये बताओ इसका मिस्त्री कौन था?
मैं बता देता हूँ, इसका मिस्त्री वो शख्स था जो एक कछुए को आज़ाद करने के लिए दरिया में ले जाता है। पहले वो पालता है, फिर वो आज़ाद करने के लिए दरिया में ले जाता है।
हम्म।
जब वो आज़ाद करता है तो कछुआ कुछ देर गोता लगाता है और वापस आके एक मोती उसको थमा देता है आके अपने मुंह से निकाल के।
हम्म।
अब उसके दिल में लालच पैदा होता है और वो कछुए को दोबारा पकड़ लेता है। कहता है कि मुझे इस तरह का एक और मोती ला के दो, मुझे दो मोती दोगे तो फिर मैं तुम्हें आज़ाद करूँगा। कछुआ आगे से ये कहता है कि अच्छा एक मोती जो मैंने तुम्हें दिया ये मुझे वापस दो तो फिर मैं तुम्हें दूसरा मोती ला के देता हूँ। वो उसको वापस कर देता है दो मोतियों के लालच में। तो कछुआ एक वो जो मोती दिया होता है वही वापस लेता है और गोता लगाता है और दूर जाके कहता है लेना एक ना देने दो, ना तुमने एक लेना था ना मैंने दो देने, छुट्टी करो।
हम्म। <laughs>
मैं समझ गया हूं सारा। जैसे ये जो इलेक्शन हमारे होते हैं ना, इसमें ये ज़रबुल मिसल बड़ी काम आती है।
हम्म
अच्छा।
सियासतदान आके तकरीरें करते हैं कि हमें वोट दें जनाब, फिर हम आपकी खिदमत करेंगे। फिर लोग आगे से कहते हैं कि खिदमत क्या करनी है, हमारी ये सड़क तो बनी नहीं हुई,
हम्म
हम्म।
हमारा स्कूल नहीं है यहाँ पे मोहल्ले में, हमारे मोहल्ले में साफ पानी नहीं आता। वो कहते हैं ठीक है आप फिर हमें वोट दें तो हम आपके ये सारे काम करेंगे।
सही। हाँ। हाँ।
तो बेचारी आवाम मस्कीन दे देती है वोट।
हम्म।
वोट लेके तो जाके दूर खड़े होके सियासतदान कहते हैं वोट मैंने लेना था वो मैंने ले दिया, मैं इस्लामाबाद जा रहा हूं, लेना एक ना देने दो, चलो दौड़ो।
अच्छा आ गए। नाज़रीन, यहाँ हमें लेनी एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।